विश्व कप क्रिकेट में भारत का पहला मुकाबला मजबूत ऑस्ट्रेलिया से रहा। लोग अपने घरों और दुकानों पर मैच देखते हुए नजर आए। विश्व कप की खुशी तो सभी के सिर चढ़कर बोली, लेकिन दूसरी तरफ ताजनगरी के लाल दीपक और राहुल के न खेलने का मलाल भी लोगों को रहा।
वनडे विश्व कप की शुरुआत 5 अक्टूबर से हो गई है। 2023 के इस क्रिकेट विश्व कप के महाकुंभ में विश्व की 10 टीमें भाग ले रही हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच के मुकाबले को लोगों ने अपने घरों और दुकानों पर देखा। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सदस्य दीप्ति शर्मा के पिता भगवान दास शर्मा घर पर बच्चों के साथ मैच देखते हुए दिखाई दिए। वहीं विश्व कप के बारे में उनका कहना है कि भारत ही विश्व कप जीतेगा। साथ ही दीपक और राहुल के नहीं खेल पाने पर भी मायूसी जाहिर की।
वर्ल्ड कप आज शुरुआत है आज इंडिया टीम की और बहुत अच्छा चल रहा है। हमारी इंडिया टीम के बच्चे काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं।
आपको क्या उम्मीद है?
हमें उम्मीद ये है कि शायद आज हमारा इंडिया भारत जीतेगा और ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप में हमारा इंडिया ही फाइनल तक पहुंचेगा और शायद फाइनल भी लेकर आएगा, ऐसा हमें पूरी उम्मीद है।
वर्ल्ड कप की क्या उम्मीद लग रही है?
अगर दीपक और राहुल खेलते होते तो हमें बहुत अच्छा लगता, लेकिन वो टीम में ही नहीं है किसी कारणवश, तो अब हमें थोड़ा सा मायूसी है। लेकिन दोनों बच्चे अगर खेलते आगरा के तो हमें बहुत ही आनंद आता, बहुत अच्छा लगता। इस बात का हमें दुख।
वर्ल्ड कप डेफिनेटली इंडिया जीतेगी इस बार। पूरा पूरा भरोसा है, विश्वास है। पूरी टीम फिटनेस भी काफ़ी अच्छी है खिलाड़ियों की और जीतेंगे, वर्ल्ड कप लेकर के आएंगे। ना कहीं भी होता, फिटनेस तो काफ़ी अच्छी है। अब तो इंडिया परफॉर्मेंस ओवरसीज़ में भी काफ़ी अच्छा कर रही है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, जो साउथ अफ्रीका कहीं भी हो, हमारे खिलाड़ी बहुत अच्छा खेल रहे हैं। हमारे सभी ओपनर्स हैं, विराट कोहली है, रोहित शर्मा है, के एल राहुल हैं, हार्दिक पांड्या हैं, ये सब बहुत अच्छे प्लेयर हैं और बहुत अच्छा खेलेंगे, वर्ल्ड कप जीतेगी इंडिया। हाँ, आगरा के लड़के होते तो हमें और भी बहुत अच्छा लगता कि आगरा के दो लड़के वर्ल्ड कप खेल रहे हैं, तो आगरा वासियों को तो बहुत ही गर्व होता कि दोनों राहुल और दीपक दोनों खेल रहे हैं।
दुकान पर पहुंचने वाले ग्राहक भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के मैच का लुत्फ उठाते हुए दिखाई दिए। अपनी दुकान पर मैच देख रहे दुकानदार सुनील तोमर का कहना है कि विश्व कप तो भारत जीतेगा, लेकिन अपने ही घर यानी कि आगरा के दो लाल दीपक और राहुल चाहर के नहीं खेलने से मायूस भी दिखे। उनका कहना था कि अगर वो खेलते तो और भी खुशी होती।
इस कप का तो ये लग रहा है कि इंडिया ही जीतेगी और आज का जो मैच है इतना बढ़िया मैच हो रहा है कि 27 ओवर में 110 रन है ऑस्ट्रेलिया के।
नहीं, वर्ल्ड कप जीतने की क्या स्थिति भारत
इसलिए बहुत मजबूत स्थिति है वर्ल्ड कप जीतने का, जो सबसे बढ़िया मौका है इंडिया के पास। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, और भी खिलाड़ी हैं और उनको मौका मिला है, सब अच्छा प्रदर्शन करेंगे और कर रहे हैं ना, और जब और भी अच्छा लगता।
अब यह है कि वो नहीं है तो कमी तो खली रही है टीम को और जितने दर्शक हैं इंडिया वासी हैं, सबको उनकी कमी खल रही है।
भारत ने अब तक दो वनडे विश्व कप जीते हैं। अब भारत के पास मेजबान होने के कारण विश्व कप जीतकर हैट्रिक लगाने का भी सुनहरा मौका है। लोगों का कहना है कि इस बार टीम इंडिया के खिलाड़ी फिट हैं, टीम में अच्छे खिलाड़ी भी हैं, टीम विश्व कप जीत सकती है। Sea News के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।